भावना से अगर आप इसको करोगे यह बहुत एफेक्टिवल हो सकता है जिनके बिवहा में समस्या आ रही हो उनको बिवहा की समस्या को दूर करने के लिए लड़का हो या थुबा लड़की, बेटा हो या बेटी उस समस्या को दूर करने के लिए बेला का फूल लेना चाहिए और बेले का फूल लेकर 108 बेले के फूल लो और 108 बेले के फूल लेकर भगवान के 108 नामों से उनका अर्चन करो अब 108 नाम आपको नहीं मिलेंगे आप कैसे याद करोगे आज कल के बच्चों को तो आठ नाम याद नहीं 108 तो बहुत लंबी चीज है तो सुम्बार के दिन जब आप मंदिर में जाते हो तो पंडिजी को बठा लो कि महाराज सिर्फ सिव अविशेक और सिव अर्चन करा दीजिए 108 108 पुष्प हमारे चड़वा दीजिए वो भी संभवना हो तो और सूक्ष्म रास्ता में आपको बदा देता हूं 108 बार आप वो पुष्प को चड़ाने से पहले लड़किया ओम सब्द का इस्तेमाल न करें जितनी भी बेटियां हैं बहने हैं वो क्या बोलेंगी सिवाई नमह सिवाई नमह सिवाई नमह सिवाई नमह हम लोग क्या कर दे ओम नमशिवाई ओम नमशिवाई मंत्र जापते उसका प्रवाव नहीं ओम किसको जपना चाहिए शिप पुराण में पूरा प्रमाण है आज कल कोई भी सिप मंत्र देते समय ओम नमस शिवाय भुलवा देते यग्यो पवीद जिसका नहीं हुआ उन पुरुषों को भी ओम का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए द्यान दखें पुरुषों को जिनका यग्यो पवीद नहीं हुआ वो ओम नमस शिवाय मत बोली क्या बोलें फिर नमस शिवाय नमस शिवाय नमस शिवाय देवियां सिवाय नमा सिवाय नमा सिवाय नमा इसका भी उतना ही फल है जितना ओम नमस शिवाय बोलने का फल है इसको कहीं गलत न सभखने कि कहीं ओम्ले जभाणा ले जाएंगे वो १ो एक नियम है आप जैसे नहीं मिलिटरी में जाओगे तो ड्रेस पहनने ही पड़े गिए वो एक नियम है तो आप लोग सिवाई नमः, सिवाई नमः, सिवाई नमः ऐसे एक सौट बार आप बोलें और वो बेला का पुस्प आप चड़ा दें जब बेले का पुस्प एक स्वाट बार और ये कम से कम ग्यारा स्वंबार करें बैसे तो अगर आज कर रहे हैं तो ग्यारा स्वंबार की बराबर ही आज में किसके एक ही स्वंबार में फल होगा क्योंकि इस्रावन का सौंबार है लेकिन अगर आज आपसे मिस हो जाए कई लोग सोच रहे होंगे महारा जाओ हम तो आ गए यहां अब बेला के फूल मिलेंगे कहां अब जहां मिलें वो देख लो नहीं तो आज नहीं तो बाकी के आप इस्तेमाल कर सकते हैं